Vintage car का क्या मतलब होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Vintage car का मतलब होता है पुरानी कार। वैसे तो कोई भी जो 50-60 साल पुरानी कार है उसको आप एक Vintage car कह सकते हैं, लेकिन आम तौर पर Vintage car की अगर आप डेफिनेशन देखेंगे तो Vintage car उन कारों को कहा जाता है जो बिल्कुल शुरुआती दिनों की कारें थी, यानी कि 1919 के आरंभ से लेकर और 1930 के बीच तक की जो कारें थी उनको Vintage car कहा जाता है या उस युग को विंटेज युग कहा जाता है। और ब्रॉड सेंस में जैसे मैंने आपको पहले भी बताया तो जो 1970 तक की भी गाड़ियां हैं उनको भी आप Vintage car कह सकते हैं, यानी कि आज से जो 50-60 साल पुरानी गाड़ियां हैं उन गाड़ियों को Vintage car कहा जा सकता है। तो इसके बारे में और डिटेल से अगर आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में इसके बारे में और डिटेल से दिया गया है और वहां से आप इसे पढ़ सकते हैं और इसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।